जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आषाढ़ माह लग चुका है, सभी को पता है, और इस माह में निकाली जाती है जगन्नाथपुरी जी की रथ यात्रा। तो रथ यात्रा 2023 से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो शुरू करते हैं। Jagannath ji ki rath yatra हर साल आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष के दूसरे दिन निकाली जाती है। इस साल ये 20 जून 2023 दिन रविवार को निकाली जाएगी। रथ यात्रा का महोत्सव 10 दिन का होगा, जो शुक्ल पक्ष की ग्यारस के दिन समाप्त होगा। इस दिन भगवान कृष्ण, उनके भाई बलराम और बहन सुभद्रा को रथों में बैठाकर गुड़ीचा मंदिर ले जाया जाएगा। तीनों रथों को भव्य रूप से सजाया जा रहा है, जिसकी तैयारी अक्षय तृतीया के दिन से शुरू हो चुकी है। उड़ीसा के पूरी में स्थित जगन्नाथ जी का मंदिर समस्त दुनिया में प्रसिद्ध है। यह मंदिर हिंदुओं के चारों धाम के तीर्थ में से एक है। कहते हैं मरने से पहले हर हिंदू को चारों धाम की यात्रा जरूर करनी चाहिए, इससे मोक्ष की प्राप्ति होती है। जगन्नाथपुरी में भगवान विष्णु के अवतार कृष्ण का मंदिर है, जो बहुत विशाल और कई साल पुराना है। इस मंदिर में लाखों भक्त हर साल दर्शन के लिए जाते हैं। इस जगह का एक मुख्य आकर्षण जगन्नाथपुरी की रथ यात्रा भी है। यह रथ यात्रा किसी त्योहार से कम नहीं होती। इसे पूरी के अलावा देश व विदेश के कई हिस्सों में भी निकाला जाता है। जगन्नाथपुरी रथ यात्रा से जुड़ी बहुत सी कहानियां हैं, जिसके कारण इस महोत्सव का आयोजन होता है। उसमें से कुछ कथाएं मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। नंबर एक, कुछ लोगों का मानना है कि कृष्ण की बहन सुभद्रा अपने मायके आई थीं और अपने भाइयों से नगर भ्रमण करने की इच्छा व्यक्त की थी। तब कृष्ण बलराम सुभद्रा के साथ रथ में सवार होकर नगर घूमने गए थे। इसी के बाद से रथ यात्रा का पर्व शुरू हुआ। दूसरा, इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि गुड़ीचा मंदिर में स्थित देवी कृष्ण की मासी हैं, जो तीनों को अपने घर आने का निमंत्रण देती हैं। श्री कृष्ण बलराम सुभद्रा के साथ अपनी मौसी के घर दस दिन रहने के लिए जाते हैं। तीसरी कहानी है श्री कृष्ण के मामा कंस उन्हें मथुरा बुलाते हैं। इसके लिए कंस गोकुल में सारथी के साथ रथ भिजवाता है। कृष्ण अपने भाई बहन के साथ रथ में सवार होकर मथुरा जाते हैं, जिसके बाद से रथ यात्रा पर्व की शुरुआत हुई। कुछ लोगों का मानना है कि इस दिन श्री कृष्ण कंस का वध करके बलराम के साथ अपनी प्रजा को दर्शन देने के लिए मथुरा में रथ यात्रा करते हैं।
पांचवी कहानी है, कृष्ण की रानियां माता रोहिणी से उनकी रासलीला सुनाने को कहती हैं। माता रोहिणी को लगता है कि कृष्ण की गोपियों के साथ रासलीला के बारे में सुभद्रा को नहीं सुनना चाहिए, इसलिए वो उसे कृष्ण बलराम के साथ रथ यात्रा के लिए भेज देती हैं। तभी वहां नारद जी प्रकट होते हैं। तीनों को एक साथ देख वे प्रसन्नचित्त हो जाते हैं और प्रार्थना करते हैं कि इन तीनों के ऐसे ही दर्शन हर साल होते रहें। उनकी यह प्रार्थना सुन ली जाती है और तब से रथ यात्रा के द्वारा इन तीनों के दर्शन सबको होते रहते हैं। जानते हैं क्या है जगन्नाथ मंदिर से जुड़ा इतिहास? कहते हैं श्री कृष्ण की मृत्यु के पश्चात जब उनके पार्थिव शरीर को द्वारका लाया जाता है, तब बलराम अपने भाई की मृत्यु से अत्यधिक दुखी हो जाते हैं। श्री कृष्ण के शरीर को लेकर समुद्र में कूद जाते हैं, उनके पीछे पीछे सुभद्रा भी कूद जाती हैं। इसी समय भारत के पूर्व में स्थित पुरी के राजा इंद्रद्युम्न को स्वप्न आता है कि भगवान का शरीर समुद्र में तैर रहा है, अतः उन्हें यहाँ कृष्ण की एक विशाल प्रतिमा बनवानी चाहिए और मंदिर का निर्माण करवाना चाहिए। उन्हें स्वप्न में देवदूत बोलते हैं कि कृष्ण के साथ बलराम सुभद्रा की लकड़ी की प्रतिमा बनवाई जाए और श्री कृष्ण की अस्थियों को उनकी प्रतिमा के पीछे छेद करके रखा जाए। राजा का सपना सच हुआ, उन्हें कृष्ण की अस्थियां मिल गईं। लेकिन अब वह यह सोच रहे थे कि इस प्रतिमा का निर्माण कौन करेगा। माना जाता है शिल्पकार भगवान विश्वकर्मा एक बढ़ई के रूप में प्रकट होते हैं और मूर्ति का कार्य शुरू कर देते हैं। कार्य शुरू करने से पहले वे सभी से बोलते हैं कि उन्हें काम करते वक्त परेशान नहीं किया जाए, नहीं तो वे बीच में ही काम छोड़कर चले जाएंगे। कुछ महीने हो जाने के बाद मूर्ति नहीं बन पाती, तब उतावली के चलते राजा इंद्रद्युम्न बढ़ई के रूम का दरवाज़ा खोल देते हैं। ऐसा होते ही भगवान विश्वकर्मा गायब हो जाते हैं। मूर्ति उस समय पूरी नहीं बन पाई थी, लेकिन राजा ऐसे ही मूर्ति को स्थापित कर देते हैं। वो सबसे पहले मूर्ति के पीछे भगवान कृष्ण की अस्थियां रखते हैं और फिर मंदिर में विराजमान कर देते हैं। एक राजसी जुलूस तीन विशाल रथों में भगवान श्री कृष्ण, बलराम और सुभद्रा का हर साल मूर्तियों के साथ निकाला जाता है। भगवान कृष्ण, बलराम और सुभद्रा की प्रतिमा हर बारह साल के बाद बदली जाती है। जो नई प्रतिमा रहती है वह भी पूरी बनी हुई नहीं होती। जगन्नाथपुरी का यह मंदिर इकलौता ऐसा मंदिर है जहां तीन भाई बहन की प्रतिमा एक साथ है और उनकी पूजा अर्चना की जाती है। जगन्नाथपुरी रथ का पूरा विवरण।
जगन्नाथ, जो कि श्री कृष्ण जी ही हैं, उनका रथ 45 फीट ऊंचा होता है। इसमें 16 पहिए होते हैं। इसका व्यास 7 फीट का होता है। पूरे रथ को लाल व पीले कपड़ों से सजाया जाता है। इस रथ की रक्षा गरुण देव करते हैं। इस रथ को दारुका चलाता है। रथ में जो झंडा लहराता है उसे त्रैलोक्य मोहिनी कहते हैं। इसमें चार घोड़े होते हैं। इस रथ में वर्षा, गोवर्धन, कृष्णा, नरसिंह, राम, नारायण, त्रिविक्रम, हनुमान व रुद्र विराजमान रहते हैं। इसे जिस रस्सी से खींचते हैं उसे शंख चूड़ा नागिनी कहते हैं। बलराम जी का रथ, यह 43 फीट ऊंचा होता है। इसमें 14 पहिए होते हैं। इसे लाल, नीले, हरे रंग के कपड़ों से सजाया जाता है। इसकी रक्षा वासुदेव जी करते हैं। इसे मताली नाम का सारथी चलाता है। इसमें गणेश, कार्तिक, सर्वमंगला, प्रलांबरी, हटायुद्ध, मृत्युंजय, नातांवरा, मुक्तेश्वर, शेषदेव विराजमान रहते हैं। इसमें जो झंडा लहराता है उसे ऊनानी कहा जाता है। इसे जिस रस्सी से खींचते हैं उसे वासुकी नागा कहते हैं। सुभद्रा का रथ, इसमें 12 पहिए होते हैं, जो 42 फीट ऊंचा होता है। इसे लाल काले रंग के कपड़ों से सजाया जाता है। इस रथ की रक्षा जयदुर्गा करता है। इसमें सारथी अर्जुन होता है। इसमें नद्विक झंडा लहराता है। इसमें चंडी, चामुंडा, उग्रतारा, वन दुर्गा, शली दुर्गा, वाराही, श्यामकली, मंगला, विमला विराजमान होती हैं। इसे जिस रस्सी से खींचते हैं उसे स्वर्ण चूड़ा नागनी कहते हैं। इन रथों को हजारों लोग मिलकर खींचते हैं। सभी लोग एक बार इस रथ को खींचना चाहते हैं क्योंकि इससे उन्हें लगता है कि उनकी सारी मनोकामना पूरी हो जाएंगी, मोक्ष की प्राप्ति होगी। यही वो समय होता है जब जगन्नाथ जी को करीब से देखा जा सकता है। रथ यात्रा उत्सव। रथ यात्रा गुड़ीचा मंदिर पहुंचती है। अगले दिन तीनों प्रतिमाओं को मंदिर में स्थापित किया जाता है। इस दौरान पूरी में मेला भरता है, तरह-तरह के आयोजन होते हैं, महाप्रसाद भी बांटा जाता है। एकादशी के दिन जब इन्हें वापस लाया जाता है उस दिन वैसे ही भीड़ उमड़ती है। उस दिन को बहुड़ा कहते हैं। जगन्नाथ जी की प्रतिमा अपने मंदिर के गर्भ में स्थापित कर दी जाती है। साल में एक बार ही प्रतिमा को उनकी जगह से उठाया जाता है। रथ यात्रा का आयोजन देश विदेश के कई हिस्सों में होता है। भारत देश के कई मंदिरों में कृष्ण जी की प्रतिमा को नगर भ्रमण के लिए निकाला जाता है। विदेश में इस्कॉन मंदिर के द्वारा रथ यात्रा का आयोजन होता है।
सौ से भी ज़्यादा विदेशी शहरों में इसका आयोजन होता है, जिसमें से मुख्य Dublin, London, Melbourne, Paris, New York, Singapore, Toronto, Malaysia, California है। इसके अलावा बांग्लादेश में रथ यात्रा का बहुत बड़ा आयोजन होता है, जो एक त्यौहार की तरह मनाया जाता है। आशा करती हूँ जगन्नाथ जी की रथ यात्रा से संबंधित सभी जानकारियाँ आपको इस वीडियो में प्राप्त हो गई होंगी। आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।